नमस्कार दोस्तों, Pro Trading Art में आपका स्वागत है। आज हम लोग देखने वाले हैं विंक यूएसडीटी का technical analysis different time frame में देखेंगे और जानने की कोशिश करेंगे आखिर मार्केट का ट्रेंड क्या है। तो इसके लिए मैं पहले वीकली टाइम फ्रेम में चलता हूँ। इसका कारण ये है कि हमें लॉन्ग टर्म का व्यू देखना है आखिर मार्केट में हो क्या रहा है, ठीक है ना। अगर आप इंट्राडे टाइम फ्रेम लेते हैं तो कोई भी आप यहाँ पे कोई भी कॉइन ले लोगे, सब में आपको बाय सेल सिग्नल हमेशा मिलते ही रहेगा। लेकिन हमें लॉन्ग टर्म का व्यू देखना है तो इसलिए मैं पहले वीकली टाइम फ्रेम से स्टार्ट करता हूँ। तो चलिए इसमें देखते हैं आखिर क्या हो रहा है। जैसा कि मार्केट आप देख पा रहे हो डाउन ट्रेंड में चल रहा था, लेकिन यहाँ पे क्या हुआ है एक्चुअल में वो हमें समझना है। जैसे देखो इस रेंज में आया तो अप कैंडल हुआ, अप कैंडल पे वॉल्यूम बहुत ही ज़्यादा आ गया है, इस रेंज का सबसे ज़्यादा वॉल्यूम है यहाँ पे। लेकिन यहाँ पे अपर शेडो भी ज़्यादा है, इसका मतलब क्या है, यहाँ पे सेलिंग हुआ है निश्चित रूप से। उसके बाद एक डाउन कैंडल बना है जिस पे लो वॉल्यूम है, इसका मतलब क्या है कि इनसाइडर लोगों ने सेलिंग नहीं किया है यहाँ पे, यानी कि प्रोफेशनल सेलिंग नहीं हो रहा है यहाँ पे। इसलिए हम लोग क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि मार्केट ऊपर जाएगा। क्यों? क्योंकि मार्केट में सप्लाई नहीं है। अगर मार्केट में सप्लाई नहीं है तो निश्चित रूप से मार्केट ऊपर जाना चाहिए। और फिर से हुआ, नेक्स्ट कैंडल ऊपर आया, उसके बाद फिर से और कैंडल ऊपर आया, और लेकिन यहाँ पे फिर से ज़बरदस्त सेलिंग हुआ और ये डोजी कैंडल बना और टॉप पे बना और उसके बाद फिर से डाउन कैंडल बना और यहाँ पे ट्रेंड कन्फर्म हुआ हमारा इवनिंग स्टार का, है ना। अगर हमारा यहाँ पे ट्रेंड कन्फर्म हो चुका है तो क्या होना चाहिए, मार्केट निश्चित रूप से डाउन जाना चाहिए और डाउन जाने की कोशिश कर रहा है। अब देखो यहाँ पे जब जब अप आने की कोशिश करता है फिर से सेलिंग बढ़ जाता है। यहाँ पे भी देखो अपर शेडो ज़्यादा है, यानी यहाँ पे फिर से सेलिंग हुआ था, है ना, यानी इनसाइडर लोगों ने और भी यहाँ पे सेल करके अपना पोजीशन क्लोज करते जा रहा है। अब यहाँ पे आया, यहाँ पे वॉल्यूम बढ़ा है तो निश्चित रूप से इसे अप जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा हुआ नहीं, जबकि और सेलिंग ही बढ़ गया यहाँ पे। यानी कि ये कह रहा है कि मार्केट में डाउन ट्रेंड ट्रेंडिंग मार्केट में इनसाइडर लोग और भी सेल करके यहाँ पे निकल रहे हैं, जैसे जैसे मौका मिल रहा है वो सेल कर दे रहे हैं, ठीक है ना। तो ये सभी इंडिकेशन है कि मार्केट और डाउन जाएगा। ये वीकली टाइम फ्रेम पे है, ठीक है ना। वीकली टाइम फ्रेम से हमें पता चल रहा है कि मार्केट और डाउन जाने की संभावना है, जो कि जो कैंडल बता रहा है मैं वही कर रहा हूँ, ठीक है ना। उसके बाद देखते हैं डेली टाइम फ्रेम में। डेली टाइम फ्रेम में क्या हो रहा है, जब लास्ट यहाँ पे कुछ कैंडल्स को देखो तो आप यहाँ पे देखोगे शूटिंग स्टार है विथ हाई वॉल्यूम, लेकिन ये कंफर्म नहीं हुआ है, है ना। उसके बाद फिर से डाउन कैंडल हुआ, लेकिन इस पर देख लो वॉल्यूम अभी भी अधिक है, यहाँ पे ज़्यादा शेप में चेंजिंग नहीं हुआ बॉडी शेप में, इसके लिए तो वॉल्यूम अधिक है निश्चित रूप से। और उसके बाद फिर से शूटिंग स्टार बना और हाई वॉल्यूम से बना और यहाँ पे ट्रेंड कंफर्म भी हो गया। देखो अब यहाँ पे सेलिंग प्रेशर कितना है, देख लो इस डाउन कैंडल पे वॉल्यूम कितना ज़्यादा हो गया, मतलब निश्चित रूप से सेलिंग प्रेशर मार्केट में बढ़ चुका है। और जब मार्केट में सेलिंग प्रेशर बढ़ चुका है तो हम लोग निश्चित रूप से अनुमान करेंगे कि मार्केट डाउन जाएगा। और वही हुआ यहाँ पर भी, इस कैंडल पर भी सेलिंग ही हुआ है, अपर शेडो है, और यहाँ पे फिर से सेलिंग हुआ है यहाँ पे। अब ग्रीन कैंडल है, इसका मतलब ये नहीं कि बाय ही हो रहा होगा। अब वॉल्यूम से कंपेयर करो, इफोर्ट वर्सेस रिजल्ट को कंपेयर करो। अगर यहाँ पे आप इफोर्ट लगा रहे हो कि ऊपर जाने के लिए, तो ये ऊपर बढ़ क्यों नहीं रहा है जब आपने इतना वॉल्यूम लगा दिया। देखो इस रेंज में इतना ही कम वॉल्यूम था, लेकिन बॉडी का शेप देखो कितना बढ़ चुका है। तो ये यहाँ पे एक्चुअल में सेलिंग ही हो रहा है, ठीक है ना। यहाँ से हम लोग फिर से उम्मीद कर सकते हैं कि और मार्केट डाउन जाएगा। देखो आगे क्या होता है।
लेकिन कैंडल स्टिक पैटर्न से हमें यही पता चल रहा है कि मार्केट डाउन जाएगा। अब देखते हैं फोर आवर्स की टाइम फ्रेम में। फोर आवर्स की टाइम फ्रेम में अगर आप देखो तो मार्केट क्या है, कंटिन्यूसली डाउन ट्रेंड की ओर चले जा रहा है। लेकिन यहाँ पे जब आते हैं तो हमारे पास एक शूटिंग यहाँ पे यहाँ पे हैमर टाइप कैंडल बनता है। लेकिन यहाँ पे वॉल्यूम देखो, वॉल्यूम बहुत ही कम है। मैं आ, कई बार बता चुका हूँ, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है मेरा हैमर वाला तो मैं एंड स्क्रीन में लगा दूंगा, आप उसे देख लेना कि कहीं भी अगर हैमर बन रहा हो तो वहाँ पे निश्चित रूप से वॉल्यूम अधिक होना चाहिए। अगर लो वॉल्यूम है मतलब वो क्या अभी वीकनेस को ही मार्केट में दिखा रहा है, ठीक है ना। उसके बाद देखो फिर से low volume, low volume, low volume, ले इस इन सभी का तो मतलब यहाँ पे यही दिख रहा है कि सेलिंग प्रेशर मार्केट में समाप्त हो चुका है। यहाँ पे बाइंग हुआ, इनिशियल वीकनेस को अभी दिखा रहा था, कंफर्म नहीं हुआ था बाइंग, लेकिन अगले नेक्स्ट कुछ कैंडल में क्या हुआ, वॉल्यूम यहाँ पे समाप्त हो चुका है डाउन ट्रेंड की ओर। इसका मतलब क्या था कि यहाँ से बाइंग स्टार्ट होगा, मार्केट ऊपर जाएगा, और वही हुआ भी, मार्केट ऊपर आया। लेकिन ऊपर जैसे ही आया तो वहाँ पे देखो फिर से सेलिंग प्रेशर में फिर से सेलिंग प्रेशर बढ़ गया, है ना। और जब अप कैंडल हुआ तो अप कैंडल में फिर से सेलिंग हुआ, नेक्स्ट कैंडल में फिर से सेलिंग हुआ, तो ये सभी तो, और फिर देखो यहाँ पे इस कैंडल पे और भी ज़्यादा सेलिंग प्रेशर बढ़ गया, तो ये सभी तो और भी बता रहा है फिर से मार्केट डाउन जाएगा। यहाँ पे हमें जैसे कंफर्मेशन मिला था कि मार्केट अप जाएगा, उसी तरह से यहाँ पे फिर से हमें कंफर्मेशन मिलना चाहिए कि मार्केट अप जाएगा। आप एक एक कैंडल स्टिक पैटर्न के बारे में जानो, मैं वीडियो बना दिया हूँ उसका बिगिनर सीरीज़ में, आप फॉलो करो उसे, निश्चित रूप से आपको कंफर्मेशन पॉइंट मिलेगा। आप वॉल्यूम से कंपेयर करके देखो ना इन चीज़ों को, आपको बिल्कुल क्लियर सिग्नल मिलेगा यहाँ पे, ठीक है ना। तो यहाँ पे आप फोर आवर्स की टाइम फ्रेम में भी हमें डाउन ट्रेंड का सिग्नल मिल रहा है, और डेली पे भी, वीकली पे भी, यानी सभी तरफ से हमें डाउन ट्रेंड का सिग्नल मिल रहा है। चलिए कुछ और डाउन में देखते हैं, वन आवर्स में देखते हैं क्या हो रहा है। वन आवर्स की टाइम फ्रेम में अगर आप यहाँ पे देखो तो यहाँ पर भी, यहाँ पे जैसे ये अगर यहाँ पे मैं थोड़ा सा इसको लगा देता हूँ, देखो इस रेंज में भी है ना, यहाँ पे डिस्ट्रीब्यूशन फेज बन रहा था, यानी मार्केट यहाँ पे सेलिंग रेंज बना रहा है, और यहाँ पे शूटिंग स्टार वगैरह यहाँ पे बन रहा था, है ना, डोजी कैंडल टॉप पे बन रहा था, कंफर्म भी हुआ। और सभी में देखो इस कैंडल पे कितना सेलिंग प्रेशर अधिक था, इस कैंडल पे सेलिंग प्रेशर बहुत ही अधिक होता, वहाँ से मार्केट डाउन ट्रेंड गया, और यहाँ पे फिर से सेलिंग हुआ। देखो अगर डाउन ट्रेंड में कहीं भी आपको कोई ग्रीन कैंडल मिलता है ना बीच में, तो उस पर वॉल्यूम आप कंपेयर करके देखो, वहाँ पे अधिकांश टाइम आपको यही मिलेगा कि इंसाइडर लोग सेल कर रहे हैं, वहाँ पे जैसे मौका मिल रहा है वो और सेल करके निकल जा रहा है मार्केट से। तो हमें भी इंसाइडर लोगों के साथ रहना है, प्रोफेशनल लोगों के साथ रहना है, और उसकी एक्टिविटी को हमें जानना है तो वॉल्यूम प्राइस तो आपको सीखना पड़ेगा, जिसे वीपीए बोलते हैं, वॉल्यूम प्राइस एनालिसिस, ठीक है ना। देखो अब यहाँ से मार्केट और भी डाउन जाने की संभावना है। अगर मैं अपना टूल यहाँ पे लगा दूँ जो यहाँ पे है pro trading art trend identifier, तो यहाँ पे आप देखो अभी भी क्या है, मार्केट डाउन ट्रेंड की ओर है ना। हमारा ये जो है ना ट्रेडिंग रेंज बताता है ये किस ट्रेंड में है, अप ट्रेंड में या डाउन ट्रेंड में, तो अभी भी इसके नीचे है, मतलब मार्केट यहाँ पे अप जाने की कोशिश किया था लेकिन वापस नीचे आ गया, मतलब अभी भी मार्केट डाउन ट्रेंड में है और डाउन ट्रेंड कंटिन्यू रहने की संभावना है जब तक कि हमें कोई कंफर्म सिग्नल नहीं मिल जाता है वापस।
तो ये था मेरा विंक यूएसडीटी का detailed technical analysis, different time frame में हमने एनालिसिस किया है। आपको इसमें किसी भी तरह का डाउट है तो आप कमेंट करो, और जितना भी चीज़ बताया हूँ ये मेरा पर्सनल व्यू पॉइंट है, आप इसके अनुसार कोई भी डिसीजन अपने अनुसार सोच समझ करके लेना, ठीक है ना। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग। आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और बेल आइकन को प्रेस करके रखो।